देखिए, इस बीच एक गोहाना से बड़ी खबर सामने आ रही है, सीधे खबर का रुख कर लेते हैं। बताएं आपको कि गोहाना के माहरा गांव के पास रोहतक माइनर जो है वो टूट गई है। माइनर टूटने से 100 एकड़ फसल जो है वो जलमग्न हो गई है। बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, किसानों ने अधिकारियों पर आरोप लगाया है। किसानों ने अधिकारियों पर आरोप लगाया है, अधिकारियों ने नहर की अनदेखी की है, यह आरोप जो है उन पर लगा है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, साल भर से नहीं की गई थी नहर की सफाई, साल भर से नहर की सफाई नहीं हुई थी। गोहाना के माहर गांव के पास ये माइनर टूटने का जो मामला है वो सामने आया है। 100 एकड़ फसल जलमग्न हो गई है। किसानों ने अधिकारियों पर आरोप लगाए हैं। देखिए, किसानों का काफी नुकसान इसमें हुआ है और किसान कह रहे हैं अधिकारियों ने नहर की अनदेखी की है। ये बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको दे रहे हैं। गोहाना के माहरा गांव के पास रोहतक माइनर टूटने से किसानों की 100 एकड़ फसल जलमग्न हो गई है। भारी नुकसान हुआ है यहां पर किसानों को। तस्वीरें भी सामने आ गई हैं, गोहाना से तस्वीरें सामने आई हैं। देखिए, किसानों में रोष है इसको लेकर, अधिकारियों पर कहीं ना कहीं अनदेखी का आरोप जो है वो किसानों ने लगाया है। गोहाना से बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, जहां पर माइनर टूटने की वजह से जो किसान है उनकी 100 एकड़ की फसल जलमग्न हो गई है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी देने के लिए मेरे सहयोगी सुनील जिंदल मेरे साथ जुड़ गए हैं। सुनील, पूरी जानकारी दीजिए, कैसे अचानक से माइनर टूट गई?
बिल्कुल सृष्टि, देखिए ये जो है गोहाना रोहतक रोड में पहला ही गांव पड़ता है माहरा गांव, जहां से जो है गोहाना ये जो माहरा रोहतक डिस्ट्रीब्यूटरी है, माफ कीजिएगा, ये गोहाना से होकर जो माहरा गांव से क्षेत्र से होते हुए रोहतक की तरफ जाती है। और ग्रामीणों का आरोप है कि पिछले 4 साल से लगातार यहाँ सफाई नहीं हो रही है। पिछले 4 साल से हर साल जो है इसी समय जो है ये जो डिस्ट्रीब्यूटरी है वो टूट जाती है, जिसका खामियाजा जो है ग्रामीणों को भुगतना पड़ता है। कल रात को भी जो है पीछे से जब डिस्ट्रीब्यूटरी में पानी छोड़ा गया तो वो सफाई ना होने की वजह से जो है ओवरफ्लो होके और वो गांव की तरफ टूट गई। जो खेत है करीब 100 एकड़ से ज्यादा जो फसल है उसमें जो है पानी खड़ा हो गया है। ग्रामीण में रोष है इसको लेकर। उनका कहना है कि लगातार अधिकारियों से जो है इसकी ठीक करवाने की, सफाई करवाने की गुहार लगाते आ रहे हैं, लेकिन आज तक समस्या का समाधान नहीं हुआ। इसका नतीजा ये है कि देर रात फिर जो है ये पुराना जो रोहतक डिस्ट्रीब्यूटरी है ये टूट गई है। इसके चलते जो है किसानों की करीब 100 एकड़ फसल में जो है पानी भर गया, जिसके चलते अब किसान जो है उनकी जो फसल है उसमें जो पानी निकलवाने की मांग कर रहे हैं, साथ साथ मांग कर रहे हैं कि जो उनका नुकसान हुआ है सरकार जो उसकी फसल गिरदावरी कराकर जो है उचित जो मुआवजा मिलता है वो दिलवाया जाए।
ठीक है, चलिए, बहुत शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए सुनील। तो अब मुआवजे की मांग भी किसानों की तरफ से हो रही है। देखने वाली बात होगी कितनी जल्दी आगे जो कदम है इसको लेकर उठाए जाते हैं। फिलहाल किसान जो है वो परेशान नजर आए हैं।